आज हम बनाने जा रहे हैं आम का हलुआ, आम का हलुआ बनाने के लिए हम चाहिए एक आम, एक छोटी कटूरी सुझी, एक छोटी कटूरी चीनी, एक बड़े चम्मस देशी ही, पंद्रा से पीस टुकड़े काजू के गुलाब जल, सबसे पहले आप क्या करिए आम को चितर अ दोका छील करें चोटे पीस में काट लिजे और गैस पर आप दूनों तरब एक तरब फ्राइंग पैन रखिए और दूसरी तरब पढ़ाई रख दीजे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, फ्राइंग पैन में आम को डाल देंगे, गैस को मैं पहले ही जला दिया था, फ्राइं अब शूची नाप लेंगे, अब हलुआ सईगा शिर्पर चना देंगे और उसे धार देंगे, अब कड़ाई में हम दालेंगे, गी अभी मैं दो चमज डाली हूँ, फिर उसके बाद धुनने के बाद यदी कम लगेगा तो और डान देंगे, सूजी है एक चोटी का तोडी, गेस की आज को केज करेंगे, और सूजी को भूनेंगे, ब्राउन होने पर इसको भूने में तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा, देखें, तीन मिनट ही अभी हुए थे, अब सूजी बिलकुल भून गई है, और गेस की आज को धीम स्लो कर लगेए और इससे समय हम इसमें काजू ढाल देंगे 204 पीसं बचानेगी उपर से डालने के लिए इसमें हो खाते हैं, काजू के टुकड़ें ख़ाने में आते हैं तो बहुत टेस्टी लगता हैं और छोटी लेकल डाल करम गुलाब जल डालने कि आम का अपना फ्लेवर उता है। गुलाब जल डालने से इसका उपर उपर आता है। काजू के साथ गयस की आज को दिमा कर दिया है और जो हमने आम पकने रखा था उसको देखा है कि वो पक गया है पका हूँ आम तो था है चीनी इसमें भूल गई है इसके विए गयस बंद कर देते हैं अब इसे समय अब इसमें हम डालेंगे गयस के आज बीमी रखेंगे इसमें हम डालेंगे पानी जिस कटोरी से आप सूजी का नाप लिया थे उसे से आप लेंगे पानी में दो कटोरी और आता है इसके पानी डाला है जैसे आप से पेस के जिए और इसे हम चलाएंगे जैसे इसमें बाल आएगा तो हम पके हुए आप परचीनी इसमें डालेंगे इसमें उबाल आगया है अब यह हम आप परचीनी इसमें डालते ही है और इसे भी कढ़ाई छोड़ने तक हम मिडिया माच पे चलाते हुए भूलेंगे इसमें हम डालेंगे गुलाब चलाते हुए छोटा चमच गुलाब चलाते हुए इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा देशिपूर और इसे चलाएंगे इसको बन रखेंगे देखें आप हल्वा का कलर कितना संदर आया है इसमें काजू के टुकड़े और आम पर पीसस कितने अच्छे लग रहे हैं इसे हम सब करेंगे यह बॉन लेंगे उसमें हम हल्वा को कर लेंगे इसको परम डालेंगे काजू के कुछ उताने आम का हल्वा बनकर तयार है आप इसे बनाइए और मुझे बतलाइए आपको कैसा लाग आप मेरे वीडियो पर ज्यादा ज्यादा लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कर दो